Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक जूती का पैटर्न लेके आई हूँ। तीन रंग में मैंने इसको बनाया है। बहुत ही आसानी से ये जूती बन जाती है। आप अपने मनपसंद किसी भी तीन कलर में या आप दो कलर में भी इसको बना सकती हैं। ये जो जूती मैंने बनाई है ये है four to five foot size के नाप के हिसाब से। आप अपने नाप के हिसाब से इसको बना सकती हैं। बस फंदे थोड़े से कम ज़्यादा करने पड़ेंगे, ये तैयार हो जाएगा। देखिए, एक सिलाई यहाँ बैक में आई है और यहाँ पे आई है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए बहुत ही कम ऊन लगा है, तो एक बेस कलर जो भी आप लें, जो भी कलर आपको पसंद हो, प्लस थोड़े-थोड़े ये ऊन मैंने लिए हैं। जो भी आपके पास बचे-बचे ऊन हैं आप उनसे बना सकती हैं। इसको बनाया है मैंने 10 नंबर की सिलाई से। ये बेबी वूल है मेरी, तो मैंने इसको 10 नंबर की सिलाई से बनाया है। तो सबसे पहले फंदा डाल लेंगे जो हमारा बेस कलर है उससे। तो देखिए मैं डालूंगी टोटल 52 यानी कि 52 फंदे। फंदे बिल्कुल देखिए ऐसे लूज रहने चाहिए। तो स्टार्ट करेंगे हम फंदे डालना। तो 52 यानी कि 52 फंदे हम डाल लेंगे और ये फंदे लूज रखिएगा, टाइट मत रखिएगा। देखिए सिलाई पे आराम से ये ऐसे हो सके। तो फंदे डाल लेते हैं टोटल 52 फंदे। ये देखिए फंदे इस तरीके से मैंने डाल लिए हैं और अब हम इसको बिनना स्टार्ट करेंगे। ये है हमारी रॉन्ग साइड। पहला फंदा उतार लेंगे और बाकी फंदों को इस तरीके से हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारी पहली सिलाई और लास्ट वाले फंदे को हम इस तरीके से सीधा बना देंगे। अब दूसरी सिलाई भी इसी तरीके से बनाएंगे। तो ये देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और सभी फंदे हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो ये हो जाएगी हमारी दूसरी सिलाई।
दो सिलाई और हम बनाएंगे। ये हमारी राइट साइड है, देखिए रॉन्ग साइड से हमने स्टार्ट किया है, ये हमारी राइट साइड है। एक लाइन ये आ गई है, दो सिलाई और बनाएंगे तो एक लाइन और आ जाएगी। तो यहाँ पे ये हमारा स्टार्ट है, देखिए एक तरफ से और एक ये है, तो ये दो लाइन हमारी आ जाएगी, यानी कि चार सिलाई। तो इस तरीके से दोनों तरफ से उल्टा उल्टा हम पहले चार सिलाई बना लेंगे, फिर दूसरा कलर चेंज करेंगे। लास्ट वाला फंदा हमको सीधा ही बनाना है। तो इस तरीके से चार सिलाई, ये देखिए यहाँ पे चार सिलाई मैंने बना लिया है और ये दो लाइनिंग राइट साइड पे देखिए ये आ गई है। अब रॉन्ग साइड से हम इसमें वाइट कलर लगाएंगे, तो इसको ऐसे ऐड कर लीजिए और अब हम चार सिलाई इस वाइट कलर का बनाएंगे। तो रॉन्ग साइड से ही इस कलर को ऐड करना है, ये देखिए इस तरीके से। और ये जो धागा है ये इसको मैं साथ के साथ में ऐसे अंदर की तरफ फंसाती जाऊंगी, जिससे कि बाद में इसको हमें न करना पड़े। तो ये देखिए इसी तरह से साथ के साथ ये बिनते जाएंगे तो हमारा ये धागा फंसता चला जाएगा। तो रॉन्ग साइड से धागा लगाया है मैंने, कलर, अ, जो दूसरा है वाइट कलर, और रॉन्ग साइड से ही इसको उल्टा उल्टा बिनते हुए इस तरह से फंसा लेंगे। देखिए हो गया पूरी सिलाई इसी तरीके से और लास्ट वाला फंदा सीधा। ये देखिए लास्ट वाला फंदा सीधा। तो ये एक सिलाई रॉन्ग साइड से कंप्लीट हो गई। अब राइट साइड से भी पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए दो लाइनिंग इसकी भी कर लेंगे, यानी टोटल चार सिलाई तो एक हो गई है। तीन सिलाई और बनाएंगे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा, और लास्ट वाला फंदा हम सीधा ही रखेंगे, यानी सीधा बनाएंगे। तो इस तरीके से देखिए ये है हमारी दूसरी रो, इसको बना लेंगे। तो ये इस तरह से करने पे देखिए एक लाइनिंग हमारी आ जाएगी राइट साइड पे, और जब हम चौथी सिलाई बनाएंगे तो दूसरी लाइनिंग आ जाएगी। तो इस तरीके से ये हमारी दो दो लाइनिंग दोनों की आ जाएगी। फिर हम अपना पिंक कलर इसमें ऐड करेंगे। तो चार सिलाई इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। ये मेरी दूसरी सिलाई है, इसके बाद दो सिलाई और दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बनाएंगे।
ये देखिए चार सिलाई यहाँ पे ये भी कंप्लीट हो गई है और अब हम अपना पिंक कलर भी यहाँ पे लगा लेंगे। इस वाइट वाले के साथ अब हम अपना पिंक कलर लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और इसको भी हम अंदर की तरफ ऐसे फंसा लेंगे। चार सिलाई इसको भी बनाना है ताकि दो लाइनिंग हमारी राइट साइड पे आ जाए और ये भी दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से धागा हम फंसाते जाएंगे साथ के साथ में। ये धागा ऐसे रखिए, इसको इसके ऊपर ऐसे रख के और फिर हम जब बिनाई कर देते हैं तो ये धागा हमारा फंस जाता है। तो जहाँ तक ये जाए इसको आसानी से देखिए इस तरीके से, और राइट साइड देखिए बिल्कुल फिनिश आएगा। तो चार सिलाई इसको भी कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से, दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए चार सिलाई। ये देखिए तीनों कलर की दो दो लाइनिंग हमारी आ गई है, यानी कि चार चार सिलाई यहाँ पे कंप्लीट। और अब हम यहाँ पे एक लाइनिंग वाइट की बनाएंगे। यहाँ पे देखिए ये है, तो यानी कि दो सिलाई दोनों तरफ से हम वाइट से बना लेंगे उल्टा उल्टा। तो अब यहाँ पे ये धागा मैंने इस तरीके से फंसा लिया है ताकि बहुत लंबा ना रहे गैप। और अब वाइट से भी हम दो सिलाई ऐसे उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से तो एक लाइनिंग आ जाएगी। मैंने एक लाइनिंग बनाई है, आप चाहें तो इसको भी चार सिलाई बना सकती हैं। तो देखिए इस तरीके से दोनों तरफ से बना लेंगे। तो दो सिलाई दोनों तरफ से उल्टा उल्टा, तो राइट साइड पे हमारी एक लाइनिंग आ जाएगी। तो अब ये वाली भी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए इतनी एक साइड की लाइनिंग कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे अब ये दोनों ऊन हम कट कर देंगे। और इसको हम नॉट लगा देंगे।
डबल नॉट लगा देंगे ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। अब ये वाला जो बेस कलर हमारा है इससे हम बिनाई करेंगे और ये लाइनिंग इस तरह से देखिए, पहले उल्टी सिलाई बना लेती हूँ मैं, ये देखिए, और इन दोनों धागों को ऐसे हम फंसाते जाएंगे। तो ये एक चीज़ हमारा क्लियर होता चला जाएगा जिससे कि हमको बाद में दिक्कत नहीं होगी। धागा देखिए ऐसे मैंने नीचे रखा, इन दोनों को ऐसे इसके ऊपर रख के और फिर हम ऐसे बिनाई कर देंगे तो हमारा धागा फंसता चला जाएगा। ये देखिए ये हो गया। अब ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए अब यहाँ से हम अपना ये बेस कलर लगा के बिनाई करेंगे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बिनते हुए। जिस तरीके से ये हमारी देखिए दो दो लाइनिंग आई है, अब ये इसका हमारा टोटल 26 लाइनिंग आनी चाहिए। तो ये जो बिनाई है देखिए ये इस तरह से करते हुए यहाँ तक हम टोटल 26 लाइनिंग लाएंगे तो ये हमारा नीचे का पोर्शन और ये साइड का बन जाएगा। अगर आपका पैर बड़ा है तो आप ये लाइनिंग और ज़्यादा कर सकती हैं। मैं टोटल 26 कर रही हूँ, आप 28 कर सकती हैं। और अगर पैर बड़ा है तो आप ये 52 की जगह 55 फंदे भी डाल सकती हैं। फिर भी ये बहुत आराम से आएगा क्योंकि ये देखिए ये ऐसे लूज रहता है। तो ये जो नाप है मैंने 4-5 के लिए बनाया है, लेकिन ये 6 नंबर को भी बहुत आराम से आ जाएगा। तो बस ये देखिए चौड़ाई में क्योंकि ये फैलता है इस तरीके से। तो अब ये वाली लाइनिंग जो है टोटल 26 रो कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद ये लाइनिंग फिर हम एक ये, दो ये, फिर दो वाइट और दो ब्लू इतना कंप्लीट कर लेंगे। फिर आगे की बिनाई हम करेंगे। ये बंद हो जाएगा इसके बाद और फिर इसको कैसे सिलना है वो हम कंप्लीट करने के बाद देखेंगे। तो याद रखिए हमने ब्लू से स्टार्ट किया, वाइट, पिंक, फिर एक लाइनिंग वाइट, फिर ब्लू पूरा कंप्लीट होने के बाद इधर से देखिए पहले एक लाइनिंग वाइट, दो लाइनिंग पिंक, दो लाइनिंग वाइट और दो लाइनिंग ब्लू कंप्लीट कर लेंगे। तो इतना कंप्लीट करने के बाद हम इसको बंद करेंगे और इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई कैसे करनी है ये टोटल कंप्लीट करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। तो इतना पहले हम बना लेते हैं।
ये देखिए इसकी लंबाई कंप्लीट हो चुकी है। ये 26 रो, ये टोटल 26 रो, इसके बाद सिंगल ये लाइन, फिर दो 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 करके कंप्लीट हो चुका है। अब ये रॉन्ग साइड पे यहाँ से हम सारे फंदे बंद कर देंगे। दो दो फंदे एक संग ऐसे बिनते हुए रॉन्ग साइड से हम सारे फंदे बंद कर देंगे इस तरीके से। देखिए दो दो फंदे लेते हुए सभी फंदे बंद कर देंगे इस तरीके से। ये रॉन्ग साइड है हमारी, तो सारे फंदे पहले बंद कर लेते हैं। ये देखिए सारे फंदे इस तरीके से बंद हो जाएंगे और अब यहाँ पे हम धागा कट कर लेंगे। तो मैं इसके बीच से गोला निकाल के और ये इस तरह से इसको पहले टाइट कर लूँगी और यहाँ पे धागा ज़्यादा नहीं रखना है, इसको हम ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये पैटर्न हमारा आ गया। मेरा जो ये नाप है तो ये देखिए इसकी ये जो चौड़ाई है ये आठ इंच है और ये जो लंबाई है जो हमने बनाया है ये टोटल देखिए इस तरीके से सात इंच है। तो अगर आपका पैर और बड़ा है, अगर आपको और बड़ा ना बनाना है तो ये लाइनिंग आप और ज़्यादा कर सकती हैं, ये काफ़ी है क्योंकि ये बाद में ऐसे फैलता है। तो ये 52 फंदे काफ़ी हैं। लाइनिंग आप अपने हिसाब से रख सकती हैं, पूरा लाइनिंग बना सकती हैं या इस तरीके से भी आप डिजाइन बना सकती हैं। तो ये हो गया हमारा पूरा नाप, देखिए इस तरीके से। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो ये देखिए ये वाला कलर जो मेन है ये मैंने सुई में ले लिया है। अब आप देखिए इसको ऐसे करिए, राइट साइड ऊपर रहना चाहिए। यहाँ पे ये जो मैंने धागे लगाए हैं इसको मैं बैक साइड में रखूंगी यहाँ पे, और ये जो साइड है ये देखिए इसको मैं आगे रखूंगी। अब यहाँ पे देखिए ये एक दो तीन लाइनिंग छोड़ने के बाद ये देखिए चौथे लाइन से हम इस तरीके से धागा निकालेंगे, सुई निकालेंगे। ये धागा ऐसे इतना गैप रहने दीजिए। अब देखिए एक छोड़ने के बाद दूसरा, फिर एक छोड़ने के बाद दूसरा, ऐसे एक एक गैपिंग के बाद हम इसको इस तरह से धागे को फंसाते जाएंगे।
लास्ट चार लाइन तक। ये देखिए इस तरीके से। अगर आपकी लाइनिंग कम ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहें तो ये सभी, ये जो फंदे हमने उतारे हैं सभी में से आप ये सुई ले सकती हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ पे एक दो तीन, ये चौथा, तो ये देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से इसको कर रही हूँ। बस ये यहाँ से यहाँ बराबर होना चाहिए। अब देखिए ये हम इसको ऐसे पलट लेंगे अंदर की तरफ और यहाँ पे ऐसे नॉट लगा के ये धागा जो सुई वाला है इसको हम ऐसे खींच देंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रंट पे हमारा ये सर्कल ऐसा बन जाएगा। याद रखिएगा राइट साइड से इसको करना है। ये देखिए, तो ये यहाँ पे हमारा बहुत अच्छे से ये फिनिश हो जाएगा। राइट साइड पे सुई से ऊन फंसाते हुए हम इसको करेंगे। रॉन्ग साइड से अगर आप करिएगा तो बाहर की तरफ ये देखिए इस तरीके से हमारा आएगा। तो ये हमारा अंदर आ गया। अब इसको ऐसे मिला लेंगे देखिए इस तरीके से। अब एक चीज और, ये हमारा जो है देखिए ये आप नाप लीजिए जितना भी आपका आता है। मेरा ये यहाँ से देखिए, यहाँ से मैं करती हूँ, ये मैंने जो किया है टोटल है यहाँ पे ये आठ इंच मेरा है। देखिए इस तरीके से ये जो हमने फंदा उतारा है आठ इंच, तो इसको हम हाफ कर लेंगे ऐसे, फिर इसको आप मिला लीजिए ऐसे। अगर आपको इधर लूज लगता है तो जो आपने फंदे डाले हैं उधर से नाप लीजिए। ये देखिए ये जो हमने फंदे डाले हैं ये यहाँ से ऐसे और ये लास्ट तक हम इसको मिला लेंगे। ये देखिए हाफ कर लेंगे इसका, यहाँ पे देखिए आठ आ रहा है, यहाँ पे ये हाफ कर लेंगे। आप कोई भी पिन लगा सकती हैं जो भी आपके पास है। इस तरह से आप कोई भी ऐसे हाफ पे इधर और फिर इसको ऐसे बराबर करके, या आपको जितना ओपन रखना है ये इधर ऐसे इसको हम मिला लेंगे। आप दोनों को बराबर देख लीजिए इस तरीके से। ये देखिए हाफ हो गया ये। अब हमको इसकी सिलाई करनी है, बहुत इजी है। ये जो हमने फंदे उतार रखे थे साइड से, इसमें से ये इधर से ऐसे लीजिए और इसको हम सिलते चले जाएंगे। ये देखिए इधर से, या जैसे भी आपको सिलाई आती हो उस तरीके से आप इसको सिल सकती हैं। तो ये देखिए ये धागा साथ के साथ में मैं इसमें फंसाती जाऊंगी, जिससे कि मुझे बाद में इसको कुछ ना करना पड़े। तो ये ऐसे ये देखिए इस तरह से लेके हम इसकी सिलाई करते चले जाएंगे। आप चाहें तो इसकी बखिया भी कर सकती हैं, जैसे भी आपको इजी पड़े। ये देखिए धागे सारे इसमें फंसते जा रहे हैं और इस तरीके से ये इतना कॉर्नर तक हमने कर लिया। अब यहाँ से देखिए ये, ये है, ये जो हमने फंदे उतारे हैं और इधर जो हमने फंदे डाले हैं, देखिए ऐसे इन दोनों को ऐसे पकड़ते हुए आधी सिलाई हम कर लेंगे यहाँ तक। तो इसको ऐसे कर लेते हैं। देखिए ये फंदे ऐसे, ये और इधर से ये, इस धागे को साथ के साथ में देखिए फंसा लेंगे दोनों तरफ से। इस तरह से हम सिलाई कर लेते हैं यहाँ तक। ये देखिए यहाँ तक करके धागा थोड़ा सा बैक करके मैंने कट कर दिया है। ये इस तरीके से सिलाई कर लिया है मैंने। और अब ये जो फंदा डालने के बाद मेरा ऊन बचा था यही मैंने लिया है और अब यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी सिलाई कर देंगे। आप चाहें तो नीचे से ऊपर भी कर सकती हैं, लेकिन मेरा ये ऊन था तो मैं इसको इसी तरीके से यहाँ से सिल लूँगी। सबसे पहले अच्छे से इसको यहाँ फंसा लेंगे और ये देखिए बैक का पोर्शन, तो ये जो हमने फंदे उतार रखे हैं अंदर की तरफ से देखिए ये लेते हुए इसकी भी सिलाई कर देंगे। इसको भी पूरा कर लेते हैं। ये देखिए इसकी सिलाई हो गई यहाँ तक और इसके बाद इसको थोड़ा सा पीछे की तरफ करके कट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से ये बनके तैयार होता है। अब इसको सीधा कर लेते हैं। ये, ये है हमारा मेन, यहाँ पे देखिए ऐसे, और ये इस तरीके से पहनने पे इसका शेप आता है। देखिए ये देखिए इस तरीके से ये अंदर, नीचे कोई सिलाई नहीं है और ये एक सिलाई साइड में। हाफ हाफ कर लिया है मैंने। आपको अगर ये ज़्यादा ओपन रखना है तो आप और इसको कम कर सकती हैं, इंची टेप से नाप लीजिएगा, या आपको ज़्यादा करना है तो आप और इसको ज़्यादा भी कर सकती हैं, जिससे कि ये इतना पैक हो जाए।
तो ये है, देखिए दोनों बनेगा एक जैसा ही, किसी को किसी भी पैर में आप पहन सकती हैं। तो दोस्तों देखिए ये है टोटल इसका डिजाइन। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको ये जूती पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।